आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाऊ डाउनलोड नाओ इमेज की size question में पुछी गई है ठीक है तो देखिए lens कौन सी है convex lens है तो convex lens इस तरीके से होती है और सपोज करो ये जो है इसकी principal axis होती है ठीक है this is the principal axis और एक image है जिसे placed किया गया है जिसकी हाट हमारे पास सपोज करो ये हमारे पास स्वरी एक object है इसको placed किया गया है और इसकी height जो है object की 3 cm दे रखी तो पूछा जा रहा है और इसकी focal lens हमारे पास दे रखी कितनी 20 cm convex lens से तो positive होगी क्योंकि converging mirror होता है ठीक है तो इसकी image का height पूछा गया ठीक है और यहाँ से कितनी distance पे रखा गया ठीक है यह चीज है हमारे पास question में दे रखी अब यहाँ पर देखो इसके लिए हमें क्या find करने है पड़ेगा magnification magnification find करने के लिए तो इसके लिए हम क्या करते हैं इसमें lens formula apply करते हैं तो lens formula हमारे पास क्या होता है that is 1 by v minus 1 by u equals to 1 by f होता है ठीक है तो 1 by v यू की value negative है तो that is 1 by minus 1 by 10 और focal length क्या है 1 by 20 देखे यू की value negative इसलिए होगी क्योंकि light री कॉनसी direction में travel कर रही यहां से इस direction में travel कर रही और आप distance इसके opposite measure कर रहे हो ठीक है मतलब आप distance इस direction में measure कर रहे हो इसलिए इसको negative लेना पर रहे है इस direction में measure करोगे तो positive होगी ठीक है तो यहां पर देखे 1 by v equals to क्या हो जाएगा 1 by 20 minus 1 by 10 ठीक है तो LCM आजाएगा 20 यह कितनी हो जाएगी 1 minus 2 ठीक है तो v की value कितनी हो जाएगी minus 20 centimeter ठीक है यह आजाएगी हमारे पस v की value minus 20 centimeter मतलब आपका जो image बनेगा वो कहां बनने वाला है वो कहीं यहां पर बनने वाला है ठीक है यह आई बनेगा this will be height of the image h-s ठीक है कितना centimeter पर 20 centimeter अब हमारे पास size पूछा गया इसकी ठीक है अब यह ऊपर हमारे पास magnification find करना है तो magnification जो होता है that is m वो क्या होता है height of image divided by height of object होता है और वो होता है weave upon u के equal ठीक है तो h-s upon h b की value कितनी है minus 20 और u की value कितनी है हमारे पास u की value minus 10 ठीक है तो h-s बराबर क्या हो जागा 2 times of h height of object और height of object हमारे पास कितना है मतलब size of object एक तरह से that is 3 centimeter मतलब 2 into 3 centimeter तो h-s equals to 6 centimeter है ठीक है और यही हमारा क्या होगा answer होगा इस question के लिए तो आई होप आपको यह चीज़े समयज में आ गई होगी Thank you